तो फिर से नई नई डिज़ाइन सीख पाइएगा चैनल पर और आप बिल्कुल इस चैनल से जुड़ जाइए दोस्तों, अगर आप नहीं जुड़े हैं, बिल्कुल परफेक्ट, परफेक्टली आप केक बनाना सीख पाएँगे यहाँ पर। और आज फिर आपको नई नई डिज़ाइंस बतलाने जा रही हूँ केक की और दोनों ही हमारा बनने जा रहा है चॉकलेट केक। तो ये देखिए दो स्पॉन्ज मैंने बना के तैयार किया हुआ है, एक एक पाउंड का है दोनों और कम से कम आप पाँच छः इंच के मोल्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप एक पाउंड का बना रहे हैं तो सही रहता है। और यहाँ पर देखिए मैंने बोर्ड के ऊपर लगा दी व्हिप क्रीम। तो दो चॉकलेट केक का डिज़ाइनिंग आप आज हम लोग सीखेंगे। और अगर आप लेयरिंग करना नहीं जानते हैं चॉकलेट केक की तो प्लीज़ आप मेरे उस वीडियो को भी ज़रूर देखिए जहाँ पे मैंने परफेक्टली बतलाया हुआ है कि आप कैसे लेयरिंग कर सकते हैं चॉकलेट केक की। तो यहाँ भी मैं आपको दिखला रही हूँ, लेकिन डिटेल में और भी आप वहाँ पे देख सकते हैं जो मैंने वीडियो डाली हुई है। तो देखिए व्हिप क्रीम डालने के बाद शुगर सिरप से सोक करा करके मैंने डाल दिया इस पर चॉकलेट गनाश और फिर से अगर आप चोको चिप यहाँ डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं। फिर से मैंने डाल दिया इसके ऊपर एक दूसरा वाला लेयर हमारा केक का, तो तीन तीन लेयर मैंने दोनों ही केक के लिए किया हुआ है। तो अभी हमारा दो लेयर देखिए लग चुका है और फिर से चॉकलेट गनाश, चॉकलेट गनाश डालने के बाद थर्ड वाला हमारा लेयर यहाँ लग चुका है और इसके बाद हम लोग इसकी क्रम कोटिंग करेंगे। तो क्रम कोटिंग ज़रूर कर लीजिएगा दोस्तों, इससे क्या होता है कि फाइनल आइसिंग में बहुत ही आसानी होती है। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो छोटे-छोटे क्रम्स आएँगे और बिल्कुल स्पॉन्ज का क्रम्स पूरे आइसिंग को आपका ख़राब कर देगा।
अगर आप
तो ये चीज़ ज़रूर करिएगा। और देखिए मैंने उसे क्रम कोट करके रख दिया। अब दूसरा वाला का भी मैंने तीन लेयर निकाला था और तीनों को देखिए यहाँ क्रम कोट कर दिया लेयरिंग करने के बाद। और यहाँ स्काई ब्लू कलर को मैं व्हिप क्रीम में मिलाऊंगी और इसको हम लोग व्हिप क्रीम में मिला करके पाइपिंग बैग में देखिए ऐसे डाल लिए हैं। और पाइपिंग बैग से ही लगाने के बाद इसकी मतलब मैं फाइनल आइसिंग मैं कर रही हूँ। तो ऐसे जब आप लगाते हैं पाइपिंग बैग से तो बिल्कुल बराबर आपका क्रीम भी लगता है और बहुत ज़्यादा आपको मशक्क़त करनी नहीं पड़ती। तो इस तरह से मैं अक्सर क्रीम लगाती हूँ। अगर बहुत हड़बड़ी है तो फिर नहीं करती हूँ, लेकिन अगर टाइम है मेरे पास तो मैं पाइपिंग बैग में ही भर के करती हूँ काम को। और यहाँ पर हमने स्क्रैपर लिया है, देखिए एक तरफ जिग जैग का डिज़ाइन बना हुआ है, इसी से हम लोग इसको देखिए साइड में डिज़ाइन करेंगे और घुमाते हुए ये डिज़ाइन भी हमारा हो गया। देखिए इसे कर ले साइड में। अब दूसरा वाला को भी हम लोग ऐसे ही करने जा रहे हैं। देखिए पाइपिंग बैग से लगाना आसान होता है, हाँ भले हमारे पास टाइम जब नहीं होता है, हड़बड़ी में हम रहते हैं तो कभी-कभी हम लोग पैलेट नाइफ से भी कर लेते हैं, लेकिन अक्सर मुझे ऐसा लगता है पैलेट नाइफ से करने के बाद कि काश मैं डाल लेती पाइपिंग बैग में ही तो हमारा अच्छा होता। लेकिन चलिए देखिए इसका भी हमारा हमने कर दिया साइड में डिज़ाइन और इसको डिज़ाइन करने के बाद पैलेट नाइफ से ऊपर से थोड़ा सा और चिकना कर लीजिए ताकि बराबर हो जाए।
और उसके बाद अब देखिए मैंने ले लिया है वन ई नोज़ल को, बड़े साइज़ का वन ई नोज़ल है ये देखिए दोस्तों। और बीच बीच में नोज़ल को ज़रूर साफ़ करते रहिएगा, चाहे आप कोई भी नोज़ल इस्तेमाल कर रहे हैं, जिससे हमारी आगे की जो डिज़ाइनिंग होगी वो भद्दी नहीं बनेगी, वरना आपका जो कटिंग आ रहा है वो बिल्कुल एक दूसरे से अलग दिखलाई नहीं पड़ेगा और अच्छा नहीं बनेगा। और यहाँ पर देखिए वन एम नोज़ल का इस्तेमाल करके इस तरह की डिज़ाइनिंग कर दिया मैंने। वन एम नोज़ल, यहाँ पे वन एम और टू डी नोज़ल से मैंने यहाँ डिज़ाइनिंग कर दी है।
तो
और साइड में हम लोग गनाश को गिरा रहे हैं। तो पहले मैंने गनाश को ऊपर से नहीं डाला, मुझे साइड में ही चाहिए था इसका डिज़ाइनिंग, इसीलिए मैंने साइड में डाला। तो गनाश जो है, जब व्हिप क्रीम की कोई भी डिज़ाइनिंग हम करते हैं, जैसे मैंने ऊपर की, उसके नीचे अगर आप डालते हैं तो क्या होता है वो थोड़ा टाइम लगता है सेट होने में। लेकिन अगर गनाश को अलग से डालते हैं तो वो तो देखिए क्रीम में मिलके बहुत अच्छे से सेट हो ही चुका है। और यहाँ पे मैंने पाइपिंग बैग को बस कट किया और ऐसा पर्ल डिज़ाइन यहाँ नीचे बॉर्डर में दे दिया। और ये वाला जो गार्निशिंग है वाइट चॉकलेट से मैंने बनाया था और इसके पहले मैंने उसकी वीडियो डाली है, तो जा कर के दोस्तों उस वीडियो को देखिएगा ज़रूर, ताकि ये वाली गार्निशिंग बनाना आप सीख जाएंगे। और ये सिल्वर वाला स्प्रे जो कि बहुत अच्छा सा शाइन ले आएगा हमारे केक पर के, केक के ऊपर, तो बस हमने क्रीम के ऊपर जहाँ जहाँ था अप्लाई किया उसको। सेकंड वाले की भी चलिए डिज़ाइनिंग करते हैं। और मेरे पास है two D nozzle. Two D nozzle से हम लोग रोजेट बना रहे हैं और एक साइड में ही मुझे रोजेट को यहाँ बनाना है। ये आप देख सकते हैं टू डी नोज़ल से रोजेट बहुत ही ज़्यादा सुंदर भी बनता है। और यहाँ पे एक ग्रीन कलर की व्हिप क्रीम से पत्तियाँ बना रहे हैं। तो पत्तियों को बनाने के लिए मैंने कोई यहाँ पे नोज़ल इस्तेमाल नहीं किया है। आप देख सकते हैं पाइपिंग बैग में ही वी कट लगा लिया है। और वी कट लगा के चाहे छोटा या बड़ा, आप बड़ी या छोटी पत्ती बना सकते हैं। छोटा काटेंगे तो छोटी पत्ती बनेगी, बड़ा काटेंगे बड़ी पत्ती, मोटी पत्ती बनेगी। तो यह मैंने थोड़ा सा बड़ा ही काटा है। और देखिए एक ही तरफ मैं पत्तियां भी बना रही हूँ जहाँ पे फ्लावर है। तो फ्रेंड्स अब हम लोग ले रहे हैं चॉकलेट गनाश पाइपिंग बैग में और गनाश को हम लोग यहाँ साइड में देखिए डाल रहे हैं। उस तरफ तो हमने फ्लावर बना दिया, इसीलिए मैंने पहले ही बना दिया, उधर मैंने नहीं डाला। गनाश के ऊपर जब आप काम करेंगे क्रीम से तो क्रीम को ऊपर वाली क्रीम को सेट होने में टाइम लग जाता है और अच्छा खासा टाइम लग जाता है सेट होने में उसको। तो देखिए एक साइड गिरा के मैंने साइड में भी इसको गिरा दिया है और साइड में भी मतलब पाइपिंग बैग से ही यहाँ पर नीचे की तरफ से गिरा रही हूँ। तो फ्रेंड्स अब हम लोग जो है बॉर्डर को घेर रहे हैं और देखिए पाइपिंग बैग में जैसे मैंने उसको किया था इसको भी कर रही हूँ। तो दोस्तों आप मेरे चैनल से जुड़ करके नई नई डिज़ाइन बनाना सीख सकते हैं। अगर आप बेकरी का काम करते हैं तो आप यहाँ जुड़ करके बहुत सी डिज़ाइनिंग सीख सकते हैं। देखिए मैं यहाँ पर शुगर स्प्रिंकल डाल दे रही हूँ सिल्वर वाला, और गार्निशिंग भी मैंने फ़ैन वाला गार्निशिंग भी देखिए दो लगा दिया है।
तो आप जुड़े रहिए दोस्तों मेरे चैनल से और इस तरह की नई नई डिज़ाइनिंग केक की सीखते रहिए। और भी बहुत सी जानकारी चैनल पर है तो वो भी जाके ज़रूर देखिए। देखिए मैं इसके ऊपर डाल दे रही हूँ सिल्वर वाला डस्ट, जिससे कि इसमें भी बहुत अच्छा सा शाइन आ जाएगा। तो जहाँ व्हिप क्रीम का काम किया है वहाँ पे हम हम लोग इसको डाल रहे हैं। और देखिए ये वाला केक भी हमारा बनके तैयार हो गया है। तो दोनों ही ऑर्डर पर था और दोनों का ही ऑर्डर कंप्लीट हो चुका है, आप देख सकते हैं। और वीडियो कैसी लगी ज़रूर कमेंट करके बतलाइएगा और जुड़े रहिएगा नई नई डिज़ाइन देखने के लिए और बहुत सी जानकारी पाने के लिए। तो हमारा डब्बा बन चुका है, पैकिंग हो चुकी है और ये डिलीवर भी हो चुका। तो दोस्तों आप जुड़े रहिएगा और देखते रहिएगा और नई नई जानकारी पाते रहिएगा। चलिए मिलेंगे हम लोग फिर से नेक्स्ट वीडियो में। चैनल पर व्हिप क्रीम की, चॉकलेट गनाश की, जेल की जानकारी, क्रश की जानकारी, मतलब कि केक से रिलेटेड लगभग सारी जानकारी है। तो जाइए देखिए, अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, bye bye.